Hi everyone, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं दिखाने वाली हूँ कि कैसे आप bhringraj Powder का इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैं आज ऑयल प्रिपेयर करके दिखाऊंगी, बट आप इस bhringraj Powder से hair pack भी बना सकते हो इजीली। तो ऑयल प्रिपेयर करने के लिए मैंने एक टेबलस्पून bhringraj Powder लिया है एंड उसमें मैं ऐड करने वाली हूँ कोकोनट ऑयल। यहाँ पे मैं ले रही हूँ पैराशूट का कोकोनट ऑयल एंड यहाँ पे मेरे पास देखिए एक लीटर की जार है, ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है, बहुत ही कम है, तो इसीलिए मैं कम अमाउंट पे bhringraj Powder डाली है इसमें। बट अगर आपके पास ऑयल ज़्यादा है तो आप ज़्यादा पाउडर डाल सकते हो। तो मेरे ऑयल देखिए ख़त्म हो चुके हैं, नहीं निकल रही है, तो इतना ही है मेरे पास ऑयल। बट एक टेबलस्पून के लिए आपको इससे डबल या फिर ट्रिपल ऑयल डालनी है इसके अंदर। तो मैंने ऑलरेडी पहले पाउडर डाल दिया, तो इसलिए क्या करूँ, कुछ नहीं कर सकती। एनीवे, आप इसे ज़रूर डबल या फिर ट्रिपल ऑयल इसमें ऐड करना एक टेबलस्पून bhringraj Powder के लिए। ओके, bhringraj oil प्रिपेयर करी है आ, एक हफ्ता पहले, जो कच्चे लीव्स है मेरे पास वही उसी से मैं bhringraj oil प्रिपेयर करती हूँ। तो उसके बाद मैं यूज़ करूँगी double boiler process to make this oil. तो सबसे पहले मैंने तवा जो है गरम कर लिया, उसके ऊपर मैं ये जो बाउल है उसको बिठा दिया एंड गैस के फ्लेम बिल्कुल low. And then after five minutes देखिए कलर चेंज हो रही है ऑयल की एंड बबल्स भी आ रही है। एंड मेरे हाथ पे देखिए आटा लगी है क्योंकि मैं आटा गूंद रही थी, आ, मुझे रोटी बनानी है, तो एक साथ दोनों काम आप भी कर सकते हो इजीली। तो आ, और टू मिनट्स मुझे पकाना है। अब देखिए सेवन मिनट्स मेरा हो चुकी है एंड अभी मैं गैस को कर रही हूँ बंद एंड ऑयल को ऐसे यहाँ पे छोड़ देना है क्योंकि मेरे तवा जो है वो गर्म है, गैस की फ्लेम बंद है, फिर भी तवा गर्म है। तवा जब तक ना ठंड हो तब तक ये बाउल जो है मैं यहीं पे बिठा के रखूँगी। तवा ठंडा हो जाने के बाद मैं इसको उतार के देखिए ऑयल के कलर, इसको ढक के रख दूंगी फॉर टू टू थ्री आवर्स। इन दौरान आपकी जो काम है आप कर सकते हो, है ना। तो दो से तीन घंटे के बाद देखिए मेरा ऑयल के कलर पूरा चेंज हो चुकी है। अब इसको मैं कर लूँगी स्ट्रेन एंड देन स्टोर कर लूँगी। दैट्स वेरी सिंपल। इस ऑयल को कैसे इस्तेमाल करनी है, इस ऑयल का क्या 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 benefits है ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ मेरे पहले वीडियो में, आप वो वीडियो चेक कर लेना, how to prepare bhringraj oil, how to use bhringraj oil. Okay, तो वो वीडियो चेक कर लेना, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि bhringraj के जो पाउडर है उसको कैसे इस्तेमाल करनी है, तो ये ऑयल बना के मैंने दिखा दिया। आप कच्चे लीव्स भी यूज़ कर सकते हो एंड ये bhringraj Powder भी यूज़ कर सकते हो, दोनों का रिजल्ट सेम ही मिलेगा आपको। आप इससे hair pack भी बना सकते हो। अगर आपके पास bhringraj Powder नहीं है तो आप मुझे मेल भी कर सकते हो, मैं bhringraj Powder, bhringraj के सीड्स सब कुछ सेंड करती हूँ बाय कुरियर।
तो ये देखिए मेरा ऑयल के कलर एंड इसमें देखिए बहुत सारा ग्रैन्यूल्स है, क्योंकि मैंने जो ऑयल है इसको स्ट्रेनर से स्ट्रेन किया है। अगर मैं क्लॉथ से स्ट्रेन करती तो इतना ग्रैन्यूल्स नहीं रहता। तो अगर आप स्ट्रेनर की मदद से स्ट्रेन करना चाहते हो तो कर सकते हो, अदरवाइज आप क्लॉथ की मदद से भी स्ट्रेन कर सकते हो, इतना ग्रैन्यूल्स नहीं रहेगा। बट अगर रह गया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यूज़ कर सकते हो। तो आज का वीडियो था इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Till then bye bye and take care.